फिर से आप सभी का स्वागत है Royal carrier के इस यूट्यूब चैनल पे। मैं हूं अशफाक। अभी जो हम लोग क्लास करेंगे वो रहेगा मैथ का। इसमें हम लोग जो अभी मैथ में जो देख रहे हैं जो चैप्टर वो है आपका वन, जिसका एक्सरसाइज अभी देखेंगे हम लोग 1.3। इससे पहले 1.1, 1.2 कंप्लीट है, जो नहीं देखे होंगे प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप देख लीजिएगा, वहां से आपको हर एक क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन मिल जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे जो हम लोग 1.3 देखेंगे, इसमें जो क्वेश्चन है वो है आपका अपरिमेय संख्या सिद्ध करने पर आधारित प्रश्न। तो बस क्लास में आखिर तक बने रहेंगे। हम लोग आज की क्लास को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले यदि कोई चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, ताकि इस तरह का आपको हर एक क्लास में नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो यहाँ पे हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, तो यहाँ पे कहा गया फर्स्ट क्वेश्चन में कि सिद्ध करना है हमें कि आपका रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या, यानी कि रूट पाँच को अपरिमेय संख्या सिद्ध करना है। जैसा क्वेश्चन आपको दिख ही रहा होगा। तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, तो इसको हम लोग सबसे पहले मानेंगे। देखिएगा प्रोसेस है यहाँ पे, हम लोग मानेंगे पूरा, बस आपको सावधानी पूर्वक यहाँ पे समझते रहना है। यहाँ पर मान लेते हैं हम इस तरह से, माना कि, देखिएगा थोड़ा ध्यान से, माना कि रूट पाँच एक के आपका परिमेय संख्या, उल्टा मान लेते हैं इसको परिमेय संख्या। ठीक है, इसको समीकरण कर लेते हैं एक। और जब यह परिमेय संख्या रूट पाँच, इसीलिए आप लिख सकते हैं इसको रूट पाँच बराबर पी बटा में क्यू। ठीक है, पी बटा क्यू लिख सकते हैं, क्योंकि ये आपका परिमेय संख्या, और परिमेय संख्या को हम लोग पी बटा क्यू के रूप में लिख सकते हैं। ठीक है, लिखा ही जाता। इसके बटा कुछ है तो वन होगा, अक्रॉस गुना कर लीजिए तो पी इक्वल में हो जाएगा आपका रूट फाइव क्यू, है ना, रूट फाइव क्यू, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं क्यू रूट फाइव। ठीक है, क्यू को पहले रूट फाइव को बाद में, आप ऐसे बिल्कुल लिख सकते हैं इसको। इसको कर लेते हैं हम यहाँ पे इक्वेशन नंबर टू, कितना कर लेते हैं, इक्वेशन नंबर आपको हो जाएगा ये टू हो जाएगा, टू कर लीजिए। अब यहाँ से क्या करेंगे कि समीकरण दो पे कुछ बातें लिखेंगे, जैसा ये जिस, जिसको ये फॉलो कर रहा है उसको लिखेंगे और आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ आप लिखते हैं, देखिएगा ध्यान से, समीकरण दो में, किसमें, समीकरण दो में P एवं Q, P एवं Q कोई पूर्णांक है, क्या आपका कोई पूर्णांक, पूर्णांक है। ठीक है, P और Q कोई पूर्णांक है, कोई भी काउंटिंग की संख्या हो सकती है। जबकि Q root पांच की बात कीजिए अगर, जबकि है ना, जबकि लिख देते हैं यहाँ पे, जब कि Q root पांच में Q आपका परिमेय है, कि P सॉरी Q जो है Q परिमेय और आपका जो रूट पांच है वो अपरिमेय है, अपरिमेय संख्या है। ठीक है ना, इसीलिए जो आपका फाइनली होगा, देखिएगा, इसीलिए आपका q root पांच जो होगा, q root पांच ये जो होगा वो आपका अपरिमेय कहलाएगा। क्या कहलाएगा, अपरिमेय अपरिमेय संख्या है, ठीक है, अपरिमेय संख्या है। इसको कर लीजिए इक्वेशन में कितना आपका थ्री कर लीजिए। कारण लिखना था, कारण लिख सकते हैं, यहाँ पे लिख दीजिए यहाँ पे क्योंकि, क्योंकि यानी कि ये आपका अपरिमेय क्यों बना, क्योंकि परिमेय संख्या, परिमेय संख्या और गुना में अपरिमेय संख्या क्या होगा आपका, अपरिमेय, अपरिमेय संख्या बराबर क्या होता है आपका, अपरिमेय संख्या होता है, अपरिमेय संख्या। कहने का मतलब यह है कि अगर एक परिमेय संख्या रहे, गुना रहे बीच में, या दूसरा रहे अपरिमेय संख्या, तो फाइनली जो रिजल्ट आएगा वो आपका अपरिमेय संख्या ही आएगा। जैसे देखिए परिमेय संख्या और क्यू आपका परिमेय है, यहाँ पर लिखे ना क्यू परिमेय और रूट पांच अपरिमेय, दोनों है साथ में, तो क्या हो जाएगा अपरिमेय, चूंकि यहाँ पे गुना है। कारण लिख दिया क्योंकि परिमेय संख्या गुना में अपरिमेय संख्या क्या होता है, अपरिमेय संख्या होता है। फिर यहाँ पे लिख देना है समीकरण तीन, क्या लिख देना है, समीकरण तीन जो है समीकरण एक का विरोध करती है। क्या करती है, विरोध करती है, ठीक है। समीकरण एक जो है, देखिएगा समीकरण तीन जो है, समीकरण तीन कह रही है कि अपरिमेय संख्या है, जबकि समीकरण एक में हम हमने क्या माना है, माना है परिमेय संख्या। तो यहाँ पे लिख देते हैं समीकरण तीन जो है समीकरण एक का विरोध करती है, इसीलिए हम कहेंगे क्या विरोध मतलब, मतलब कि आप समझ रहे हैं विरोध कर रही है उसका, तो हम कहेंगे कि ये जो आपका है क्यू रूट पाँच अपरिमेय जो आ रहा है, यानी कि ये जो आपका परिमेय माने हैं ये गलत है मानना, ठीक है। तो इस तरह से हम लिख सकते हैं, इसीलिए रूट पाँच का होगा आपका रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या, ठीक है, अपरिमेय संख्या होगा, ठीक है। ऐसे करके ऐसे कर दीजिए, या कर देंगे हम लोग यहाँ पे प्रूव्ड, ये हो गया आपका प्रूव्ड। यानी कि जो हम माने हैं, मेरा मानना तो गलत भी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है गलत, तो हम माने कि परिमेय संख्या है, ऐसा क्यों माने, क्योंकि इसको हम पी बटा क्यू के रूप में लिख सके, ठीक है। क्रॉस गुना कर दिए, क्यू रूट पाँच आ गया, इसी पर कुछ शब्द लिखे हैं, समीकरण दो इसको कहें, समीकरण दो में पी एवं कोई पूर्णांक है तो पूर्णांक तो आपका परिमेय होता ही है, लेकिन क्यू क्यू रूट पाँच में क्यू क्या आपका परिमेय है और रूट पाँच अपरिमेय संख्या है, तो आपका क्यू रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या हो जाएगा, क्योंकि परिमेय संख्या पहला वाला परिमेय संख्या और गुना में अपरिमेय संख्या लगा हुआ है, that means आपका पूरा क्या होगा, अपरिमेय संख्या होगा। तो ये आ रहा है आपका अपरिमेय संख्या, ठीक है, जो कि समीकरण तीन में है। फिर यहाँ पे लिख दिया समीकरण तीन जो है समीकरण एक का विरोध करती है, इसलिए रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या होगा। अब ध्यान दीजिएगा, अगर क्वेश्चन में आपको यहाँ पे रूट दो दिखे, सेम ऐसे ही बनेगा, जहां पे पांच दिख रहा है वहां पे दो हो जाएगा। अगर पूछा जाए रूट तीन सिद्ध सिद्ध करें कि रूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, बिल्कुल आपका ऐसा ही रहेगा, वहां पे क्या होगा आपका टू हो जाएगा रूट के अंदर। कहेगा सिद्ध करें कि रूट सात एक अपरिमेय संख्या, बिल्कुल यही प्रोसेस होगा, सिर्फ और सिर्फ रूट के अंदर का अंक क्या होगा बदलता चला जाएगा, जो कहेगा वो हम निकालेंगे। उम्मीद करते हैं बिल्कुल इजी इजी प्रोसेस में आपको समझ में आ गया होगा। ध्यान दीजिएगा, एक क्वेश्चन आपको बटा वाला भी दिख जाएगा, ऐसे एक बटा रूट दो सिद्ध करना है, तो इसको भी हम क्या करेंगे पी बटा क्यू मान लेंगे ऐसे ही, ठीक है। इसको क्रॉस गुना करेंगे तो क्यू इक्वल में लिखेंगे पी रूट दो, क्या लिखेंगे, क्योंकि इसको पहले से गुना कर देना तो क्यू ये हो जाएगा पी रूट दो, ठीक है। ऐसे कर लेंगे क्वेश्चन नंबर टू, और ऐसा ही फिर प्रोसेस करेंगे और आपका आंसर यहाँ पे भी आपका साबित हो जाएगा, ठीक है। तो आज के क्लास में इतना देते हैं, क्योंकि आपका ये जो ये जो आपका प्रश्नावली है 1.3, इसमें बस यही करना है, सिद्ध करने वाला क्वेश्चन है, वो आपका अपरिमेय संख्या सिद्ध करने पर आधारित प्रश्न है। तो जो क्लास में देरी से आए होंगे क्लास को लाइक जरूर कर देंगे और दोस्तों के साथ शेयर भी कर देंगे। जो चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेंगे, ताकि इस तरह का जो भी क्लास है हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आप प्रत्येक शाम सात बजे से आप इस क्लास में शामिल हो पाएंगे। और जो भी आपको यहाँ बताई जाएगी NCERT बुक पर आधारित प्रश्न होगा, आप पूरा यहाँ से कंप्लीट कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं हम बहुत जल्द अगले क्लास में। जय हिंद।